सो गाइस इस वीडियो में हम लोग create करने वाले हैं एक Google Ads एकाउंट और ये वीडियो PC user और mobile user दोनों के लिए helpful होने वाली है क्योंकि ये वीडियो देखने के बाद आप अपने mobile से भी Google Ads एकाउंट create कर सकते हो और अपने PC से भी और easily आप अपने business website और YouTube वीडियो को promote कर सकते हो बट Google Ads एकाउंट बनाने के लिए आपको एक fresh email ID चाहिए जिससे आप कभी भी Google Ads एकाउंट न बनाए हो बट अगर आप ऐसा कर चुके हो और नया email ID बनाना चाहते हो तो इस वीडियो के description में आपको दो वीडियो का link मिल जाएगा जिसके पहले वाले link वीडियो में मैं आपको ये बताया हो कि computer से email ID कैसे बनाए और दूसरे वाले में मैं आपको बताया हो कि mobile phone से email ID कैसे बनाए तो ये सब देखना चाहते हो तो description चेक कर लो बट अगर आपके पास एक ऐसा email ID है जिससे आप कभी भी Google Ads account नहीं बनाए हो तो simply आप Google Chrome open करो Ads Google लिख कर सर्च कर दो तो यहाँ पर आपको धेर सारे website के result देखने को मिल जाएंगे अगर आप ये चीज mobile phone में सर्च कर रहे हो तो उससे पहले आप अपने Chrome browser के इस three dot पर क्लिक करके यहाँ से desktop site सेलेक्ट कर लेना और अब यहाँ हमें जो website पहले नंबर पर देखने को मिल लई है ads google.com करके इस website पर क्लिक करके इसे open करना है website का interface हमें कुछ ऐसा दिखेगा सबसे पहले हमें इस man symbol पर क्लिक करके यहाँ से अपना email id सेलेक्ट कर लेना है जिस email id से हम कभी भी google ads अकाउंट नहीं बनाए है तो मैं यहाँ से अपना नया वाला email id सेलेक्ट कर लिया हूँ और इसके बाद यहाँ हमें start now का बटन देखने को मिलेगा इस पे क्लिक कर देना है अगे का process जब तक होगा तब तक आपको wait कर लेना है इसके बाद आप इस page पर आ जाओगे तो अभी आपको create campaign पर click नहीं करना है बगल में click करना है तो यह pop-up हट जाएगा तो अब यहाँ पर हमें कुछ ऐसा option देखने को मिलेगा तो यहाँ पर यह हमसे हमारे business का name पूछ रहा है आप चाहो तो डाल सकते हो और अपने channel का नाम भी चाहो तो यह आप यहाँ डाल सकते हो वारना ना चाहो तो कुछ भी मत करो simply next पर click करो और इसके बाद आप इस page पर मिलेगा part 2 देखने के लिए आप इस right वाले वीडियो पर click करो और अपना आगे का सभी process करो जो की इस वीडियो में detail में बताया गया है